Hello everybody, this is ZAKguru और आज इस वीडियो लेक्चर में मैं आप लोगों के लिए काफ़ी रिलेवेंट स्ट्रक्चर को बताने वाला हूँ। ये स्ट्रक्चर आपको काफ़ी मदद करेगी फ्लुएंट इंग्लिश बोलने में। आज का जो हमारा स्ट्रक्चर है वो बेस्ड करता है यूज्ड टू पे, U S E D, used and T O to, used to पे। और ये ऐसे एक्सप्रेशंस को बताएगा जैसे आदि होना या आदि हो जाना या आदत होना, किसी भी चीज़ का आदि होना या उसका आदत लग जाना, इस तरह के एक्सप्रेशंस को बताने में काफ़ी हेल्पफुल है। और आपको पता होना चाहिए इस तरह का एक्सप्रेशन हमारे लाइफ में, हमारे डे टू डे लाइफ में काफ़ी रिलेवेंट है, इसलिए इसे जानना ज़रूरी है। आइए हम स्ट्रक्चर पे देखते हैं। हमारा फर्स्ट स्ट्रक्चर जो है वह ये है, subject plus am is are plus use to plus noun या we four. याद रखिएगा, अगर कोई नाउन यहाँ पे आता है तो जस्ट नाउन लिखाएगा, जो भी नाउन है, राम श्याम जो भी हो, ओके, पेन हो या बैग हो, जो भी नाउन हो वो नाउन, उसमें कोई चेंजिंग नहीं, नाउन लिखाएगा। लेकिन अगर कोई वर्ब है तो वर्ब वो I N G form में लिखाएगा, ओके, याद रखिए। आइए सेंटेंसेस देखते हैं। हमारा पहला सेंटेंस है, हमें इस मौसम का आदत है, यानी आदत बता रहे हैं, हमें इस मौसम का आदत है, तो कैसे बताएंगे? We are used to this weather. यहाँ टू के बाद क्या लगा? This weather, ये नाउन है। अगर हम ऐसे बोलते हमें इस मौसम में रहने का आदत है, तो क्या हो जाता? We are used to living in this weather. देखिए, ओके। मुझे इस काम को करने की आदत है, मुझे इस काम को करने की आदत है, तो क्या बनेगा? I am used to doing this work. और अगर इस तरह बोलते मुझे इस काम का आदत है, तो क्या होता? I am used to this work, I am used to this work. मुझे इन चीज़ों की आदत है, तो क्या होगा? I am used to these things. Okay. उसे पैदल चलने की आदत है, उसे पैदल चलने की आदत है। He is used to walking on foot. Got it? मुझे इस कार को चलाने की आदत है, मुझे इस कार को चलाने की आदत है। I am used to driving this car, I am used to driving this car. मुझे इस मौसम में रहने की आदत है, क्या होगा? I am used to living in this weather. Okay. मुझे देर तक काम करने की आदत है, I am used to working till late.
मैं उसके नखरों का आदी हूँ, यानी मैं उसके नखरों का आदी हूँ। I am used to her tantrums, I am used to her tantrums. तो देखा हमने आदि या आदत को दिखाने के लिए हमने यूज्ड टू का यूज किया। मुझे रात भर जगने की आदत है। आप ट्राई कर सकते हैं, इजी है। मुझे रात भर जगने की आदत है, क्या होगा? I am used to staying awake all night. I am used to staying awake all night. उसे झूठ बोलने की आदत है। He is used to telling a lie. यहाँ पे इस तरह भी बोल सकते हैं, he is used to lying. Okay, मुझे चाय की आदत है, मुझे चाय की आदत है। तो यहाँ पे पीने की नहीं, यहाँ पे बोला जा रहा है मुझे चाय की आदत है, यानी नाउन की बात हो रही है। I am used to tea, I am used to tea. अगर बोलते कि मुझे चाय पीने की आदत है तो यह बनता, क्योंकि वहाँ पे वर्ब आ जाता, I N G लगता। I am used to taking tea, got it. मुझे इस शोर की आदत है, यानी इस हल्ले की आदत है, यानी हल्ला बहुत होता है, बहुत ज़्यादा नॉइज होता है, तो बोलते हैं कि मुझे अब इसकी आदत है, ठीक। बोलते हैं मुझे इस शोर की आदत है, तो I am used to this noise, I am used to this noise. आपको मेरी वीडियोस देखने की आदत है, किससे बोले? आपसे बोल रहे हैं, आप लोग जो देख रहे हैं, ओके। बोले आपको मेरी वीडियोस देखने की आदत है, तो आप ही बनाइए इसको, काफ़ी आसान है। क्या होगा? You are used to watching my videos, you are used to watching my videos. आइए इन सारे सेंटेंसेस को हम negative, interrogative, interrogative with negative के साथ प्रैक्टिस करते हैं और देखते हैं। मुझे चाय पीने की आदत है, I am used to taking tea. Okay, मुझे चाय पीने की आदत नहीं है, I am not used to taking tea. क्या मुझे चाय पीने की आदत है? Am I used to taking tea. क्या मुझे चाय पीने की आदत नहीं है? Am I not used to taking tea. Okay, तो ये था प्रेजेंट में। अगर हम पास्ट में इसको दिखाना चाहते हैं, किसी आदत को, किसी आदत को अगर हम पास्ट में दिखाएंगे, तो पास्ट में दिखाने के लिए एक सिंपल तरीका है कि आप यहाँ पे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट उसके बाद क्या लगाएं, एम is are की जगह पे आप जस्ट वॉज एंड वर लगाएं, तो क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट प्लस वॉज या were plus use to plus noun या we four. चलिए आते हैं, देखते हैं।
मुझे सुबह जगने का आदत था, मुझे सुबह जगने का आदत था या मैं सुबह जगने का आदी था। I was used to getting up early. मैं पूरे रात जगने का आदी था या मैं पूरे रात जगने का आदत था। I was used to staying awake all night. I was used to staying awake all night. उसे झूठ बोलने की आदत थी। He was used to lying. He was used to lying. मुझे इन चीज़ों की आदत थी। I was used to this things. I was used to this things. Okay, हो सकता है चलो अब फ्यूचर में भी हम बना के देख लेते हैं, फ्यूचर पे भी फोकस करते हैं। फ्यूचर में क्या होगा, सब्जेक्ट प्लस शैल या will plus be plus use to plus noun या वी फोर। आपको यह काम करने की आदत हो जाएगी, यानी अभी है नहीं, करते करते आपको इन कामों को करने की आदत हो जाएगी। तो you will be used to doing this work. आप यहाँ पे बी के जगह पे गेट लगा सकते हैं। You will get used to doing this work. You will soon be used to this weather. आपको जल्द ही इस मौसम का आदत हो जाएगा या आप जल्द ही इस मौसम के आदी हो जाएंगे। तो क्या होगा, you will soon be used to this weather, या इस तरह से बना सकते हैं, you will soon get used to this weather. Okay, आपको अकेले रहने की आदत हो जाएगी या आप अकेले रहने की आदी हो जाएंगे। You will soon be used to living alone या you will soon get used to living alone. कुछ और भी सेंटेंसेस लेते हैं ताकि और भी क्लियर हो जाए। आप इसका यूज़ किसी भी टेंस में कर सकते हैं। अगर देखते हैं कि हम कंटिन्यूअस में यूज़ करके देखते हैं कि मुझे चाय पीने की आदत हो जाएगी या मुझे चाय पीने की आदत हो रही है। मैं चाय नहीं पीता था लेकिन अब बोलते हैं कि अब मुझे चाय पीने की आदत हो रही है, तो यहाँ पे क्या है ना, कंटिन्यूअस है। तो I am getting used to taking tea, अब चाय पीने की आदत हो रही है। I am getting used to taking tea. अब मुझे यह कार चलाने की आदत हो रही है, पहले नहीं था लेकिन अब इस कार को चलाने की आदत हो रही है। तो क्या होगा, I am getting used to driving this car.
आपको सुबह जगने की आदत हो जाएगी। पहले आदत नहीं था, लेकिन अगर आप किसी ऑफिस में काम कर रहे हैं या कहीं ड्यूटी पे जा रहे हैं तो आपको उसके अकॉर्डिंग आपको रूटीन सेट करना पड़ेगा। तो पहले आपका रूटीन गलत था, अब जो है आपको सुबह जगना पड़ेगा। तो आप इस तरह से बोल सकते हैं कि आपको सुबह जगने की अब आदत हो जाएगी, आपको सुबह जगने की आदत हो जाएगी, आप सुबह जगने के आदी हो जाएंगे। तो you will get used to getting up early in the morning. Okay, चलिए आगे देखिए sentences. People in Kashmir get used to living in cold. Kashmir में लोगों को सर्दी में रहने की आदत हो जाती है। You will get used to living in this weather. Got. You will get used to this car. आपको यह, आपको इस कार की आदत हो जाएगी। तो ये सारे सेंटेंसेस थे। तो इन सारे सेंटेंसेस का आप प्रैक्टिस कीजिए, हर टेंसेस में प्रैक्टिस कीजिए, हर सिचुएशन में कीजिए, अलग-अलग तरीके का, जहाँ पे आपको ये लगे कि हाँ यहाँ पे यूज टू का यूज़ होगा तो आप कर सकते हैं। चलिए अब हम लास्ट देखते हैं यूज टू का कहाँ पे यूज़ करते हैं। तो जब पास्ट की आदत को दिखाना हो, पास्ट के हैबिट्स को दिखाना हो, तो वहाँ पे भी हम यूज टू का यूज़ करते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, सिर्फ यूज टू होता है, इसमें एम इज आर नहीं होता है, वॉज वर नहीं होता है, और will be और शैल बी नहीं होता है। ओके, और, अ, यूज टू के बाद भी फोर भी नहीं होता है, ठीक, भी वन ही होता है। ओके, देखिए subject plus use to plus V one plus object. देखिए वह क्लास में सोती थी, वह क्लास में सो जाया करती थी। जैसे ये एक आदत था, जब क्लास चलता था तो वो क्लास में ही सो जाती थी। तो ये पास्ट हैबिट को दिखा रहे हैं। तो she used to sleep in the class, यहाँ पे I N G भी नहीं लगा, डायरेक्ट यूज टू लगा और यूज टू से हमने सेंटेंस बनाया। She used to sleep in the class, वो क्लास में ही सो जाया करती थी। वह सिगरेट पिया करता था, वह धूम्रपान किया करता था। ही यूज टू स्मोक, वह झूठ बोला करता था। He used to lie, he used to lie. हम लोग पैदल स्कूल जाया करते थे। We used to go to school on foot, we used to go to school on foot. तो देखा ये सारे यूजेस। एक और सेंटेंस लीजिए, वह पैसे उधार लेता था और वापस करना भूल जाता था। क्या है, वह पैसे उधार लेता था और वापस करना भूल जाता था। तो क्या होगा, he used to borrow money and forget to pay it back. Got it.
आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, यूज़फुल लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि कमेंट से, आपके कमेंट से मोटिवेशंस मिलता है, एक तरह से जज्बा मिलता है वीडियो बनाने का। तो आप लोग कमेंट ज़रूर करें, ओके, लाइक शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को। Thank you for watching me, see you in the next video.